अगर आपको एक बार में लगाना है तो आप क्या करोगे, यहाँ पे इसको सिलेक्ट करोगे इन तीनों कॉलम को, उसके बाद F2 की प्रेस करोगे, यहाँ पे लिखोगे V lookup bracket on, lookup value आपकी ये इशू हो जाएगी सेम। टेबल एरे में आप टेबल दे दोगे नाम, और यहाँ पे कॉलम इंडेक्स में दे दोगे सीक्वेंस, कॉमा लगाएंगे, कॉलम में टू सॉरी तीन कॉलम चाहिए तो थ्री, कॉमा स्टार्टिंग नंबर जो होनी चाहिए हमारे टू से होनी चाहिए और स्टेप हमारा वन होना चाहिए। ब्रैकेट ऑफ करेंगे, कॉमा प्रेस करेंगे, यहाँ पे फॉल्स भी लिख सकते हो, ज़ीरो भी लिख सकते हैं, मैंने ज़ीरो लिखा, फिर ब्रैकेट ऑफ कर दिया और फिर कंट्रोल एंटर। तो ये आपकी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगी।